नेपाल में भारत विरोधी एजंडा चलाने वाले काठमांडू के मेर बालेन शाह ने फिर एक बार भारत को लेकर बड़ा बयान दिया है। आपको वताएं तो बालेन शाह भारत की नई संसद में अखंड भारत के नक्षे के जवाब में नेपाल का एक विवादित नक्षा जारी किया था जिसको लेकर उन्होंने खूबसूर ख्या बटोरी। इक ऐसा बयान दिया था जिसकी वज़़ से नेपाल में बवाल हो गया। और नेपाल की संसद से लेकर सड़क तक पर नेपाल में विपक्ष ने पुष्प कमल दहल प्रिचंड का विरोध शुरू कर दिया और विपक्ष ने प्रधानमंत्री के स्थीफे की मांग भी शुरू कर दी। नेपाली पियम ने हाल ही में कहा था कि नेपाल में बसे एक भारतिय बिजनस्मैन ने उन्हें प्रधानमंत्री नेउक्ष करने के लिए भारत से बात की थी। उनके इस बयान पर नेपाल का विपक्ष भड़ा गया और कह रहा है कि नई दिल्ली की तरफ से नीक्ट किये गए प्रधानमंत्री को पद पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है नेपाली प्रधानमंत्री प्रचंड के विवादित बयान का विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है जिसमें वो नेपाल में छे दशकों से अधिक समय से रह रहे है भारतिय बिजनस्मैन सरदार प्रितम सिंग को लेकर एक कारेकर में बोल रहे थे प्रचंड ने कहा कि सरदार प्रितम सिंग ने भारत नेपाल रिष्टों को मजबूत करने में एहम भूमी का निभाई है आपको बताएं तो चीन ने नेपाल की राजनिती में दखल अंदाजी शुरू कर दी है चीन चाहता है कि नेपाल में भारत का प्रभाव कम हो और ची झाहता है